हमीरपूर संसदीक शेतर से कॉंग्रेस परत्याशी रामलाल ठाकुर ने अपने प्रचार अभ्यान तेज कर दिया है और प्रचार अभ्यान के दोरान पहली बार हमीरपूर पहुंचने पर बीजेपी पर वे जम कर खमला बोला भोटा कस्बे में पहुंचे रामलाल ठाकुर का कारेकरताओं ने गर्म जोशी के साथ स्वागत किया रामलाल ठाकुर ने भोटा शिव मंदिर में माथा टेकर आशिरवाद लिया रामलाल ठाकुर ने बीजेपी पर तंज कस्ते हुए कहा कि कॉंग्रेस उमीदवार की घोशन और धारा 375 ए को लेकर भी बीजेपी ने हमेशा लोगों को गुम्रहा किया है। ठाकुर ने कहा कि बीजेपी का चुनावी घोशना पत्तर बहुत बड़ा चलावा है क्यूंकि पिछली बार के वाइदे आज तक पूरे नहीं हुए है। कि जहां तक अयोध्या में भगवान राम के मंदर को बनाने का प्रशन है यह बड़ा पुराना इशू हो गया है। कई चुनाव भारती जिंदा पार्टी ने राम मंदर के नाम से लड़े लेकिन रिजल्ट जो है वो ठीक नहीं है। अभी ऐसा लगता है कि भगवान राम के जो मंदर का निर्मान है वो अभी काफी पीछे चला गया है। और आज की तारीक में जो आप केहरे हैं कि आज उन्हीं जो चुनावी घुशनपतर दिया है। को के ऊपर एक साल की जो उस के उपर ब्याज है उसको जो है वो मौफ करने की बात कही गया है। यह मैं कहूँगा यह जो भारती जिन्ता पार्टी के चुनावी घोशना पत्र है 2014 के चुनावी घोशना पत्र को सामने रखते हुए ऐसा लगता है कि यह भी एक बहुत बड़ा च्छलावा है और मैं ही कहना चाहूँगा कि आज की जो चुनाव है वो चुनाओ है भारत वर्ष में भारती जंता पार्टी की जो सरकार बनी साड़े चार सालों पांच सालों के अंदर उन्होंने भारत वर्ष के लोगों से चलावा किया जूट बोला बोट एंठे और कोई काम नहीं किये और अब क्या है अब जो सुवालात हैं जो उन्होंने जो काम किये हैं साड़े चार पांच सालों के अंदर अब उसका उस्तर नहीं दे पा रहेंगे अब क्या है अब धर्म की राजनिती हो रही है अब हिंदू और मुस्लिम का नाम लेके भारत बर्श के लोगों से चलावा एक और दुबरा से हो रहा है कॉंग्रेस पार्टी के उमीदवार की गोशना पर बीजेपी को खुश होना चाहिए रामलाल ठाकुर ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी का उमीदवार चैन आंतरिक मामला था लेकिन बीजेपी बार बार इस पर टिपनी कर रही थी जो कि उसका अधिकार क्षेतर नहीं है उन्होंने बीजेपी पर तंज करते हुए कहा कि कॉंग्रेस में केवल एक चुला है बलकि बीजेपी में चौधा चुले हैं कॉंग्रेस पार्टी के के इडिडेट का उन्हें फैसला किया उससे भारती जिनता पार्टी को खुश होना चाहिए लेकिन पेट में दर्द क्यों हो रही है अगर मान लो देरी होगे तो वो तो उनको खुश होना चाहिए कि देरी होगे हम उल्चेराय टिकट के बढ़वारे में एक कॉंग्रिस पार्टी का अंतरीक मसला है पॉर कॉंग्रिस हाई कमांड ने फैसला करना था और ये मैं कहां चाहूंगा कि तुम्हारी तरह से जो है वो हमारे कोई जो पूर्बीयों की तरह हमारे कोई 14 चुल लेनी है एक ही चुला है कॉंग्रिस पार्टी का सांसेद अनुराग ठाकुर को कॉंग्रिस पर्टैशी रमला ठाकुने नसीहत देते होए कहा की हद में रहकर वे बियान बाजी करें क्योंकि जूट बोलकर किसी का भला नहीं होता है उन्होंने कहा कि नशे का कारुबार कब बड़ा इसका सभी को पता है लेकिन अनुराग ठाकुर से उन्होंने पूछा कि बिना खेल ही कैसे वे किरकट टीम के कपतान बन गए और एचपी से के अध्यक्स के साथ किरकट कंट्रोल बोर्ड के चेरमेन सिप से किसने उन्हें निकाला ये जनता जानती है ठाकुर ने कहा कि इस बार मुकाबला रामलाल ठाकुर और पूरुव सीम धुमल के बेटे के बीच में है और अब लोग जानते हैं कि किसने क्या किया है इसलिए अनुराग ठाकुर बोलने से पहले अपने चार पाई के नीचे ज़ाडू मार लें करल बिलासपुल की कोट की धार और नन दिविया की धार आज याद आई उनको आज हमना का ईरिया है घ्रामिंट ख्षेत्र इंको आज याद आने शुरू हुए पिर में उनके प्रशन पूछना चाहता हूं कि जो भी मैं कहुंगा कि जो ड्रग्स का जो जॉँ जो जहां पे भी हुआ पूरे हिंदुस्तान में सब को मालूम है कब हुआ क्या हुआ और हिमाचल पृदेश में जो है ये ड्रग्स कहां से आई कब आई क्या हुआ नौजवान कहां पे जो है वो इसमें भटक गए ये भई अगर अनुराग ठाकुर को जादा इल्म है तो मैं कहूंगा तो उनको मैं उसकी मुवारक बाद देना चाहूंगा अब का जो चुनाव है वो प्रेम कुमार धूमल मुख्यमंतरी हिमाचल प्रदेश के बेटे के साथ नहीं है आज चुनाव अनुराग ठाकुर के साथ है अब मुख्यमंतरी जो है वो पूरों मुख्यमंतरी बन गये है अब जो चुनाओ होगा वो चुनाओ होगा अनुराग ठाकुर उन्होंने तीन टर्म्स में क्या किया उन्होंने अपना जो MP लेड का पैसा है वो कहां कहां पे दिया और उन्होंने किस परकार से क्रिक्ट के मादनिम से लोगों को ठगा यह मैं कहूंगा प्रशन ये हैं और अ रामला ठाकुर एक किसान का बेटा है उसके बीच में और पूरे मुख्या मंतरी जो है वो उसके बेटे के बीच में होगा अब मुख्या मंतरी का बेटा चुनाओ नहीं लड़ रहा है अब लोगों को पता लग गया है कि कौन कहां पे है इसलिए अनुराग ठाकुर जिसे मैं उन्होंने कहा कि अनुराक ठाकों ने जूटा हल्फ नामा देने के बाद सुप्रिम कोर्ट में गलती मानी थी इसका जबाब भी उनको जनता को देना चाहिए। ब्यान हल्फी दिया उन्होंने जूटा ब्यान दिया ब्यान हल्फी भी जूटा दिया और उसके बाद सुप्रिम कोर्ट में मौफी मांगनी पड़ी उनको कि मेरे से गलती हो गी थी तब वो केस से बाहर हुए उसका जुआप दे दीजिए।